Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने बालों की ग्रोथ कैसे बढ़ा सकते हो, बहुत ही स्पीड से और बहुत ही आसान तरीके से आप अपने बालों को काला भी कैसे कर सकते हो वो बताऊंगी। तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और जिसके बाल भी थिक नहीं है वो आप बहुत ही आसान तरीके से थिक कर सकते हो, मतलब मोटे कर सकते हो और बालों को शाइन भी आप पहुँचा सकते हो, शाइन भी आप करवा सकते हो, शाइनी बाल भी आप करवा सकते हो अपने बालों के बहुत ही आसान तरीके से, केवल घर ही के सामान से, और आपके बाल बहुत ही जल्दी ग्रोथ भी होंगे। तो आप इस रेमेडी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको खुद को बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो ये रेमेडी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। घर ही के सामान से मैं आज आपको बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से चाय पत्ती ले लेनी है। चाय पत्ती एक ऐसी चीज़ होती है जो इंडियन घर के सभी, इंडियन में सभी घर में अवेलेबल हो जाती है, क्योंकि चाय पीना सभी को पसंद है। बट चाय हमारे लिए ना नुकसान करती है अगर आप नॉर्मली पीते हो तो, क्योंकि चाय में बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती है आपको पता है, और ये हमारे हार्ट के लिए भी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। बट चाय पत्ती हमारे लिए बहुत ही अच्छी होती है, हेल्दी होती है। ये बहुत ही आसान तरीके से आपके बालों को काला करने में मदद करती है और बालों को बहुत ही ज़्यादा मजबूत भी करती है। अगर आप मेहंदी भी लगाते हो तो चाय पत्ती का पानी अगर आपने मेहंदी में भी डाला है तो मेहंदी का कलर बहुत ही अच्छा निखर कर आता है आपके बालों में भी और आपके हाथों में भी। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको चाय पत्ती ले लेनी है। उसके बाद आपको मेथी दाना लेना है। मेथी दाना आपके बालों को मोटा करने में बहुत ही मदद करेगा, साथ साथ में जो आपके झड़ते हैं ना बाल, उनको झड़ना भी बिल्कुल बंद करवा देगा मेथी दाना। तो आपको इस तरीके से मेथी दाना भी ले लेना है और ये रेमेडी आप स्टोर करके भी रख सकते हो, बहुत ही आसान तरीके से बन के तैयार होती है ये। तो इस तरीके से आपको पतीला ले लेना है और पतीले में आप डालेंगे दो ग्लास के लगभग पानी। तो ये बहुत ही आसान तरीके से सीरम बन के तैयार होगा। आप इसको ट्राई कर सकते हो, बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। अगर आपके ड्राई बाल भी है ना तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से आपके बालों को शाइनिंग शाइनिंग देगा और साथ साथ में आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा अच्छी मजबूती देगा। तो एक बार इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मैं आपको सही बोल रही हूँ, बहुत ही आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, पूरी चाय पत्ती नहीं डालनी है, केवल एक चम्मच के लगभग आपको चाय पत्ती ऐड करनी है। और चाय पत्ती डालने के बाद आप ये देख सकते हो कलर इसका अपने आप चेंज होने लग जाएगा, क्योंकि चाय पत्ती जैसे आप डालते हो ना नॉर्मल पानी में भी, गर्म पानी में तो दूर की बात, नॉर्मल पानी में भी कलर छोड़ने लगती है अपना। और अब इसमें डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाना भी आपको एक चम्मच के लगभग डालना है और आपको इस तरीके से चाय पत्ती भी एक चम्मच के लगभग डालनी है। तो दोनों ही चीज़ें मैंने डाल दिया, आप ये देख सकते हो। तो अब इसको ना हम लोग गैस पे चढ़ा देंगे। मैं गैस पे इसको चढ़ा दूँगी और इसको अच्छे तरीके से पका लेंगे। तो इसमें सबसे पहले कड़ी पत्ते भी ऐड कर देंगे। अगर आपके पास कड़ी पत्ते हैं तो आप डाल सकते हो। कड़ी पत्ते बालों को काला करने में बहुत ही मदद करते हैं। तो इस तरीके से मैंने हरे कड़ी पत्ते ले रखे हैं। अगर आपके पास फ्रेश कड़ी पत्ते तो आप फ्रेश भी ले सकते हो, नहीं तो आप नॉर्मली सूखे कड़ी पत्ते भी ले सकते हो। तो इस तरीके से मैंने कड़ी पत्ते भी ऐड कर दिए हैं इसमें। तो अब इसको गैस पे चढ़ा देंगे और इसको अच्छे तरीके से पका लेंगे। तो ये रेमेडी बहुत ही आसान तरीके से बन के तैयार होती है। इसको आप ट्राई भी करोगे तो रिजल्ट इसके बहुत ही अच्छे आएंगे आपके बालों में, और बालों को इतना अच्छा शाइनिंग पहुंचाएगी ना, शाइनिंग पहुंचाएगी, शाइनिंग देगी कि आप खुद भी एक बार तो देखकर आप हैरान हो जाओगे। बहुत ही अच्छे तरीके से ये आपके बालों को मजबूत करती है और जिनके बाल भी बढ़ते नहीं है ना, उनके बाल बढ़ाने में भी मदद मदद करती है ये। क्योंकि क्या होता है, कुछ लोगों के बाल बढ़ते नहीं है, ग्रोथ नहीं करवाते हैं। अगर आपको ग्रोथ करवानी है तो मैं आपको कुछ टिप्स भी बता दूँ। जैसे आपको बालों को ना ट्रिम करवाते रहना चाहिए, मतलब आपको ना नीचे नीचे से बालों को कटवाते रहना चाहिए। उससे क्या होता है, दो मुँही बाल भी नहीं होते हैं।
जो बाल बिल्कुल ड्राई हो जाते हैं ना, बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं नीचे से, वो भी नहीं होते। दो मुँहे बाल लड़कियाँ जानती होंगी क्या होते हैं। तो मैं स्पेशली गर्ल्स के लिए बोलना चाहती हूँ क्योंकि ये रेमेडी उनके लिए बहुत ही काम आने वाली है। बाल जो झड़ने की प्रॉब्लम है वो बहुत ही ज़्यादा होने लग गई है, क्योंकि पानी आजकल ऐसा आने लग गया है कि पानी से आपके बाल झड़ते ही हैं। तो ये बिल्कुल उन चीज़ों को रोकने वाली चीज़ आपको देख सकते हो, मैं बनाना बता रही हूँ। तो अब इसमें डालेंगे एलोवेरा। तो एलोवेरा आपको ना फ्रेश लेना है एलोवेरा, तो इस तरीके से एलोवेरा आपको फ्रेश ले लेना है। तो इसका ना सबसे पहले आपको क्या करना है, जो ये साइड की लेयर है ना कांटे वाली, उसको तो हटा लेंगे और ये जो बीच की लेयर है ना उसको डाल देना है। ये नहीं आपको लेयर ही डालना है, आपको ना नॉर्मली पूरा का पूरा इस तरीके से पार्ट ऐड कर देना है इसमें। तो इस तरीके से दो तीन पीस इसमें डाल देंगे। और मैं आपको इस रेमेडी को ट्राई करने के लिए इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इसके रिजल्ट बहुत ही अच्छे और बहुत ही अमेजिंग आते हैं। तो इस तरीके से ना आपको इस तरीके से एलोवेरा भी डाल देना और अब इसको पका लेना है पाँच से सात मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे, लो से थोड़ा सा मीडियम रखना है और फिर पका लेना है इसको। तो ये रेमेडी में मैंने ऐसी चीज़ें डाली हैं जो आपके घर में आसान तरीके से अवेलेबल हो जाए। मैंने ऐसी कोई भी चीज़ इसमें डाली ही नहीं है जो आपके घर में नहीं मिल सकती है। तो इस सीरम को ना आपको ना हफ्ते में तीन बार ट्राई करना है। तीन बार अगर नहीं होता है आपसे ट्राई तो आप दो बार कीजिए, क्योंकि बालों को हफ्ते में आपको दो बार धुलना भी चाहिए, वॉश भी करना चाहिए। दो तीन दिन में आपको बालों को वॉश कर लेना चाहिए, उससे बाल बहुत ही अच्छी तरीके से साफ़ रहते हैं और आपका स्काल्प भी साफ़ रहता है। और साथ साथ में अगर आप बाल साफ़ करते हो ना, धुलते हो तो बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी ग्रोथ भी बढ़ती है। अगर आप बाल धुलते हो ना तो ये आपके बालों को बढ़ाएगा भी। तो आपको इस सीरम से ही धुलना है, मतलब इसमें ना मैं आपको इस सीरम को यूज़ कर लेना है। सबसे पहले अपने अप्लाई कर लेना है बालों में, पूरे जड़ में भी, स्काल्प में भी और साथ साथ में पूरे बालों में भी अच्छे तरीके से। और फिर आपको ना इसको एक घंटे के लिए रखना है बालों में और फिर आपको ना एक घंटे रखने के बाद आपको अच्छी तरीके से इसको वॉश कर लेना है शैम्पू से। इस तरीके से आपको हफ्ते में दो बार ट्राई करना है। रिजल्ट आप खुद ब खुद देखिएगा, महीने भर में आपके बाल इतने जल्दी बढ़ने लग जाएंगे कि आप खुद भी एक बार तो देखकर हैरान हो जाओगे। मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ आपने एक बार में ट्राई किया आपके बाल बहुत ज़्यादा बढ़ गए, बट अगर आपने पहला अटैम्प्ट भी इसको ट्राई किया ना तो आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे हंड्रेड परसेंट, मैं आपको गारंटी देती हूँ। और जिसके भी ड्राई और रूखे बाल रहते हैं ना, वो प्रॉब्लम भी बिल्कुल ख़त्म होने वाली है। तो इस रेमेडी को ट्राई करने से पहले आप ना एक बार फीडबैक भी ज़रूर मैं आपको देना चाहती हूँ, क्योंकि ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा अच्छी ज़बरदस्त होने वाली है। जिनके बाल पतले रहते हैं, मोटे नहीं होते हैं कभी भी, मतलब बिल्कुल पतली सी चोटी बनती है, गर्ल्स के लिए मैं स्पेशली बोल रही हूँ, बोलूँगी दोबारा, क्योंकि गर्ल्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है बालों से। बॉयज़ के लिए भी आप बॉयज़ भी यूज़ कर सकते हो, बट गर्ल्स को ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है क्योंकि हमारे ना बाल ही बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। अगर आपके बाल अच्छे हैं ना तो आपकी पूरा का पूरा वही आपका बोलते हैं ना first impression is last impression, तो वही बन जाता है। तो आपको बालों की तो अपनी देखभाल करनी ही चाहिए। तो इससे बहुत ही आसान तरीके से जिसके भी लीख जुएँ ये सभी प्रॉब्लम होती है ना, ये भी बिल्कुल ख़त्म होने वाली हैं। तो आपको इन प्रॉब्लम से भी कोई भी फेस करने की ज़रूरत नहीं है, बट आपको साफ़ रखने हैं बालों को, इतना आपको ध्यान रखना है। तेल अगर आप लगाते हो भी तो भी बहुत ही अच्छी बात, नहीं लगाते हो तो भी बहुत ही अच्छी बात है। आप इसको यूज़ कीजिएगा, आपकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से पूरी प्रॉब्लम्स ख़त्म होने वाली है। तो आठ मिनट के बाद ना मैंने इसको पका लिया था अच्छी तरीके से। मेथी दाना ना अच्छी तरीके से फूल चुका है, कलर देख सकते हो एलोवेरा का बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से इस पार्ट को भी डालना नहीं है वेस्टेज को, इसको आप ना डाल सकते हो अपने जहाँ पे आप पेड़ वेड़ उगाते हो ना वहाँ पे मिट्टी को थोड़ा खोद कर फिर आप डाल सकते हो। मैन्योर पे, मैन्योर और फर्टिलाइज़र का काम करती है मिट्टी में अगर सॉइल में जाती है तो। और ये रेमेडी तो आपके काम आने वाली है सीरम तो।
इसको ठंडा होने के बाद ना आप कोई भी डब्बे में स्टोर कर लीजिए, कोई भी मतलब आप कोई भी बॉटल में स्टोर कर सकते हो और फिर आपको ना स्प्रे के हेल्प से पूरे बालों में आपको कर लेना है। तो मैं आपको बता देती हूँ इंस्टेंट आपको किस तरीके से इसको लगाना है, तो मैं आपको बता देती हूँ। अभी इसको ठंडा करके आपको ये सब चीज़ें करनी है, मेरे को आपको थोड़ा सा जल्दी बताना है, इसीलिए मैं आपको इस तरीके से गर्म गर्म ही बता रही हूँ। बट आपको ये जो मैं प्रोसेस अब करूँगी ना वो आपको बिल्कुल ठंडे इसको पानी में करना है। तो ये पानी आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो ये अब मैं ना इसमें डाल रही हूँ, देख सकते हो ये नींबू, क्योंकि किसी किसी के एलोवे किसी किसी के ना नींबू सूट नहीं करता है। मैं उनके लिए स्किप करने के लिए बोलूँगी, बट जिसके नींबू सूट करता है ना वो ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि नींबू से dandruff ख़त्म होता है बालों में और बाल साफ भी रहते हैं। तो अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा एलोवेरा, एलोवेरा जेल मैंने डाल रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है कि आपको डालना ही है। मेरे पास था तो मैंने डाल दिया। और एलोवेरा जेल आपके बालों को बहुत ही अच्छे तरीके से मजबूती भी देगा, इसलिए मैंने एलोवेरा जेल लास्ट में डाला था। अगर है तो डाल दीजिएगा, नहीं तो कोई दिक्कत है ही नहीं, मैंने आपको पहले ही बोल दिया है। स्किप कर सकते हो अगर आपके पास नहीं है तो। तो अब इन दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से कर लेंगे मिक्स। और ये सीरम बहुत ही ज़्यादा ताकतवर और बहुत ही अच्छा यूज़फुल बनने वाला है। और मैं आपको बता देती हूँ आपको इसके साथ करना क्या है। आपको ना ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियाँ खानी है अगर आपको बाल काले करने हैं, और बहुत ही आसान तरीके से आपको ना ये ये तो आपको पानी लगाना ही है सीरम, आपको साथ साथ में सरसों का तेल भी आप लगाओगे ना बालों में तो मजबूती देंगे आपके बालों को। ये नहीं मैं आपको सरसों का तेल बोल रही हूँ तो आपको फुल लगा लेना है, नहीं, थोड़ा थोड़ा आपको सरसों का तेल ऐड करना है बस अपने बालों में हफ्ते में एक बार केवल थोड़ा सा मसाज कर लेनी है आपको, उससे भी आपके बाल बहुत ही मजबूत होंगे। तो अब इसमें मैंने आधा शैम्पू का पैकेट ऐड किया था और इसको शैम्पू के पैकेट को ऐड करने के बाद में मिक्स कर लिया मैंने। तो अच्छी तरीके से झाग बने ना तब तक इसको मिक्स करते रहना। अब ये पानी भी ठंडा हो चुका है, बिल्कुल ठंडा हो जाना है पानी, तब आपको इसको बालों में लगाना है। गर्म पानी को नहीं लगाना है, नहीं तो बाल झड़ना भी बहुत ही जल्दी स्टार्ट हो जाते हैं गर्म पानी अगर आप अप्लाई करते हो तो। आपको फ़िल्टर का पानी अपने बालों में यूज़ नहीं करना है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। बालों को आपको अच्छे तरीके से ना केयर करनी है, मतलब बालों को सुलझा कर रखना है। जिनके बड़े बाल हैं वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से आप अपने बालों की केयर करोगे ना तभी आपके बाल बहुत ही अच्छे तरीके से बढ़ पाएंगे और मजबूत हो पाएंगे। तो ये रेमेडी बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है, आप ये देख सकते हो। इसको ट्राई करने के लिए आपको कोई भी ऐसी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने तेल लगा रखा है तब भी इसको ट्राई कर सकते हो बालों में, नहीं लगा रखा है तब भी ट्राई कर सकते हो। ये नहीं है कि आपको पहले बालों को धुलना है फिर इसको ट्राई करना है, नहीं, आप कैसे भी बाल है ना आपके, आपको इसको अप्लाई करना है, एक घंटे तक सर पे रखना है और फिर आपको वॉश कर लेना है पानी से अच्छी तरीके से, शैम्पू और पानी से बाद में लास्ट में। तो फ्रेंड्स अगर आपको रेमेडी अच्छी लगे तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिए।